नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का नोकडिकबर.com के ओफिसल यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन आर्मी ARO की तरफ से आई हुई नई सीधी खुली भरती 2020 के बारे में सभी से एक रिक्वेश्ट है कि अगर आपका सपना है साल 2020 के अंदर इंडियन आर्मी के अंदर एक अच्छी सी पोश्ट पर डेफेंस गवर्मेंट जॉब पाकर इंडियन आर्मी को जोईन करने का तो आप सभी लोग आज की इस वीडियो को पूरी आखी तक कम्प्लिटली वाच कर देगा इसके अलाबा अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को अभी एक लाइक करने के साथ साथी चैनल को सब्सक्राइब करके साथ एंबल नोटिफिकेशन को ओन करना बिल्कुल भी मिस मत करेगा दोस्तों यहाँ पर करोना वायस की वज़े से अर्जेंट रिक्यूटमेंट आ चुकी जिसके बारे में आगे आपको सारी जनकारी देने वाला हूँ इंडियन आर्मी ARO की तरफ सी यह दूसरी भरती है इस साल कि इसके लाबा यहाँ पर अगर आप लोग आठमी और तसमी पासे तो अपलाई कर पाएंगे यहाँ पर रैली बरती के मताबिक आप सभी का सेलेक्शन होने वाला मेल एंड फीमेल के लिए बहुत ही बड़ा मुका होने वाला है साथ में आपको बताना चाहूँगा आपका जो आवेदन सुल के फॉरम फीस है वो बिल्कुल फ्री है और आप सभी लोग अपने मुवाइल फोन से लैप टॉप से फिर आपके पास यो भी हो टैबलेट होगा यहाँ पर ऑनलाई अपलाई कर पाएंगे करना चाहूँगा जो कि डेली मैं क्या करता हूँ यहाँ पर आपको यहाँ पर पहले नंबर वाले का आपसन का यहाँ पर जो है तो आंसर दिखाना चाहूँगा जो कि मैंने कल के दिन पूछा था आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आप से पूछा गया था कि राश्टी और अंतर राश्टी वायुसनिक अभ्यास पीछ ब्लैक का आयोजन दूती वर्षी किस देश द्वारा किया जाता है। राश्टी वर्षी किस देश द्वारा पहली वार एंटी सीफ मिसाइल विक्सित की गई। अब लोग जहां पे प्लेट पे जाएंगे वहां पे सरकारी नोफ़ी टाइप करेंगे आपको एक अप्लीकेशन आसानी से मिल जाएगा। सबसे बड़ी बात यह अप्लीकेशन किये होने वाली ही कि यहां पे वार्ट्स न्यूटे अंदर आप लोग देख पाएंगे अप्लेट कर दिया गया। आपके पास पुराना वर्जन है तो उसमें आपको ज़रूर नोटिकेशन डाउनलोड करने में और अप्लाई ऑनलाइन करने में प्रावलम आ रही होगी। तो आपको यहां पे प्ले इस्टोर पे जाने के बाद अपडेट का सेक्शन मिलेगा आप लोग सिंपली अपडेट के बटन पे क्लिक करके इस एंडॉइड अप्लिकेशन को अपडेट करने इसके लागा अगर अभी तक आप लोगों ने इंस्टॉल नहीं किया है तो आप देखते साथ ही साथ आप सभी से जो मैंने कोशन किया है उसका भी राइट अंसर आप लोग इसी अप्लिकेशन के कमेंट बॉक्स में देने वाले हैं इसके लाब आप लोग देख सकते हंडेट के प्लास डाउनलोड हो चुके हैं और 4.6 की बहुती बहतरीन रेटिंग करिय जाता है चाहे कोई भी गवर्मेंट जॉब हो तो आप लोग एक बार जरूर ट्राइ करिएगा चले चलते हैं आज के अपने में टॉपिक पर दोस्तों आपको डारेक्ट अवेदन करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्सन बॉक्स में साथ में आप लोग यहां पे अंलाइन करना होगा यहां पर हम बात करते हैं सबसे पहले है कर देल के वारे में तो यहाँ पर वेकैयंसी डिटेल के अंदर रैली भरती है तो कोई भी यहाँ पर नमबर वेकैंसी नहीं बताएजाती लेकिन यहाँ पर besides जी से बदição में शोबदर और इसके बाद इसके बा और आठमी पास वाले दोनों केटिगरी के कंडिडेट यहां पे अपलाई कर पाएंगे अब बात करते हैं इंपोर्टेंट डेट के बारे में इसका जाना आप सभी के लिए बेहरी ज़रूरी है इस्टार्टिंग डेट की बात के हैं तो यहां पे 27 अपरेल 2020 से अल्रेडी यह जो फॉरम भरे जाने वो शुरू हो चुके हैं जो की 10 जून 2020 तक भरे जाएंगे अजमिट कारण आपका 12 जून से लेकर 24 जून के बीच में होने वाला है और साथ ही साथ यहां पे जो उपन रेली की डेट है वो भी बता दी किई आपकी 26 जून से लेकर 30 जून 2020 के बीच में आपका ओपन रैली कंड़ेट करा जाएगा बात करते हैं उम्र के वारे में तो यहाँ पे अलग-अलग पोश्टों के मुताबिक उम्र सीमा रखी जाती है जर्नल ड्यूटी के अंदर जीडी के अंदर केंडीडेट की जो उम्र हो साड़े सतरा से लेकर 21 साल की होनी चाहिए और यहाँ पे अधर पोश्ट के लिए आपकी जो एज है वो साड़े सतरा से लेकर 23 साल तक की होनी चाहिए और all category female आने की सभी category की मैलाओं का भी कोई फीस नहीं लगने वाला। इसके राबा अगर आप लोग यहां तक आ गए हैं तो आप सभी के लिए यहां पे दो और new vacancies add करीगें जिनके वारे में अभी तक हैं। मैंने जानकारी नहीं दी है आपको बता दें। इंडियन ने भी new recruitment आ चुकी जहां पर लगवग 12,000 seller की पोश्टे हैं। apply here पे क्लिक करने के बाद आप लोग direct official website पे जाके apply कर पाएंगे जिसकी आखरी date 5 मई 2020 रखी गई है। इसी के साथ साथ CSF new vacancy भी आने वाली है लोगडाउन खुलने के बाद जहां पर आपको 37,000 पोश्टे मिलने वाली हैं। apply here पे क्लिक करके आप लोग registration कर सकते हैं। इसके बारे में सारी यंकारी आपको direct ही देखनों को मिल जाएंगी। इसके बाद यहाँ पे पोश्ट इम बता दिया कौन-कौन से राज्यों से apply कर सकते हैं तो आपको बताना चाहूँगा कि यह All India Vacancy आचुकी आप लोग सभी राज्यों से apply कर पाएंगे। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं सेल्डी के बारे में सेल्डी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आपको आर्मी के रूल के हिसाब से 21,700 रुपाई स्टाटी में और 79,100 रुपाय पर मन तक मिलने वाला है इसी के साथ education qualification की बात कहें तो अलग-अलग पोश्टों के मुताब इसके साथ यहाँ पे इसी के साथ यहाँ पे अगली पोश्ट है टलरक और इस्टों की परकी जहाँ पे सेम सिचवेशन है टेंट पश्टों इंटर्मीड बारमी पास यहाँ पे आठ, कॉमर्स और साइंस वाले अपलाई करेंगे 60 परसंट मार्क शाहिए होगा साथ में आपे 50% in each subject इसके अलावा यहाँ पे soldier, tradesman की पोश्टे हैं जहाँ पर 10 और 8 पास simply apply कर पाएंगे आपे housekeeping और miss keeper जैसी आपको पोश्टे मिले वाली हैं तो आप लोगों को यहाँ पे education qualification और post detail के बारे में basically समझ में आ गया होगा अब हम बात करते हैं how to apply के बारे में तो आप लोगों को मोड अप selection के बारे में तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं पहले आपका physical test होना देन उसके बाद medical test और finally आपका return examination होना है इन सभी selection process से गुज़रने के बाद आप सभी को finally Indian Army ARO के अंदर government defense job की एक अच्छी सी post मिले वाली है इसके बाद यहाँ पे आपको important link का section मिलेगा जहाँ पर आपको 5 तरह के link provide कराए गए हैं सबसे पहला तो यहाँ पे सरकारी नोकरी android application का तो आप लोग इस android application को download करें साथ में अपनी gmail id से register करें और application को 5 star की rating के साथ एक अच्छा सा comment के साथ आप लोग जो question मैंने इस डाइट में पूछा था उसका answer भी आपको करना है apply online पे click करेंगे जैसे ही आपको सीधे apply online वाले page पे redirect कर दिया जाएगा जो की join indian army का official homepage है आप लोग देख सकते हैं आपे important instructions to fill online application forum यहाँ पे आपको इस भरती के बारे में सबसे पहले important instructions दिये गया है जो की आप सभी को जानना बहुत ही जब यह सबसे पहले आपको पता होगा कि अगर आप पहली बार यहाँ पे apply कर रहे हैं तो आपको registration करना होगा registration करने के बाद ही आप लोग लोग इन वाले page पे user ID और password की सहायता से आप लोग जो है तो login कर पाएंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे register करना होगा यह register करने का page है register करना बहुत ही easy है आप लोगों के यहाँ से eligibility criteria पे click करके आपको देख लेना है कौन से राजे से हैं यहाँ पे आप लोग आसारी से select कर सकते हैं से यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, राज यानी इस्टेट, उस्तिवाज, डिस्टिक्ट, तैसिल, डेट आप वर्थ, यहाँ पर JRO, ZRO, ARO, हाइट अपनी डालनी है, जेन्डर डालना है, क्वालिफिकेशन, और मैड़ल, स्टेटर, सीय सारी चीज़े फिल करने के बाद आपको option दिखा देगा, कि आप लोगों के लिए अभी कौन सी भर्ती है, और आप लोग कौन कौन सी भर्तियों के लिए eligible हैं, और जिस भी भर्ती के लिए आप eligible हैं, वो भर्ती कब आने वाली है, तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर रेजिटर का कार ये complete करिए, आप लोग चेकाउट कर सकते हैं, इसी के साथ आपको जो अगला लिंक मिलेगा, वो download full notification का है, जो की अमर उजाला की तरफ से यहाँ पर आया हुआ है, यहाँ पर देखिए, ओनलाइन आबेदन करने का मोका भारती से तरफ से यहाँ पर आया हुआ हुआ है, यहाँ पर आर्मी रिक्यूट्मेट आचुकी है, कहाँ पर है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, आर्मी रिक्यूट्मेट रैली, आर्मी, हैली पैर्ड ग्राउंड कारगील यहाँ पर बताया गया है, और पातरताय की बात करी गया है, तो 17 से लेकर 19 वर्स से 6 माह है, और 21 से 23 आप लोग इस नॉटिस को देख सकते हैं, इसके अलावा आप लोग इनकी ऑफिस्चल वेबसाइट पे जाके जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ से भी सारी जानकारी देख सकते हैं, उमेद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, अगर आप लोग अपलाई नहीं कर पा रहे हैं, अगर आप लोग रैस्टेशन नहीं कर पा रहे हैं, तो सिंपली आप सभी को बस एक बार यहाँ पे वीड करना होगा,